पहले तो वार्निंग है punjab वालों के लिए। देखो punjab वालों, तुम्हारी हमसे कोई दुश्मनी नहीं है, ठीक है। अब हम चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं punjab के एजुकेशन के बारे में। क्या वहाँ का सीन है, क्या वहाँ के कॉलेजें क्या करवाती है, क्या वहाँ का गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है कॉलेजों का, क्या सा है यहाँ का education system, क्या किसी बच्चे को punjab में एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कंप्लीट के अंदर आज इसकी अपन चर्चा करने वाले हैं, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, ठीक है गाइस। सो गाइस यार, किसी भी राज्य की, किसी भी देश की जो भी जीडीपी होती है, वहाँ की ग्रोथ होती है, वो फुल्ली डिपेंड करती है वहाँ के education system पे कि उनकी जो है बच्चों को क्या पढ़ाया जा रहा है, उनकी पीढ़ियाँ क्या पढ़ के आई है, कैसा वहाँ का माहौल है, कैसा वहाँ का सिस्टम है, ये सारा का सारा डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पे। अगर वहाँ का अगर एजुकेशन एकदम ख़राब है तो उसको वहाँ पे कोई स्टार्टअप स्टार्ट नहीं होंगे, बिजनेस एकदम बर्बाद हो जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट रहेगा, बेरोजगारी रहेगी, क्राइम बढ़ेगा, ठीक है ना। तो ये सारा सिस्टम होता है एक अनएम्प्लॉयमेंट और अनएजुकेशन की वजह ही से ही सारा का सारा स्टार्ट होता है। बात करते हैं आज अपन punjab के education system के बारे में और वहाँ के जो भी गवर्नमेंट, स्पेशली गवर्नमेंट कॉलेजों का क्या हाल है। यार अगर मैं आपको बताऊं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तो 98.99% जो बच्चे हैं वो punjab से डायरेक्टली जर्मनी, कनाडा चले जाते हैं। ऑलमोस्ट बच्चे कनाडा जाते हैं और वो जो है कनाडा को मतलब punjab की कहा जाता है नया बच्चा, क्योंकि क्योंकि ऑलमोस्ट जो है punjab के लोग ही रहते हैं कनाडा के अंदर। उनका ये मानना है कि कनाडा में अगर वो 2 से 3 साल बिताएंगे तो जो है वो अमेरिका के अंदर आने वाले 4 से 5 साल के अंदर अपना जो है वो ले सकते हैं, वहाँ का रहने का जो परमानेंट उनको मिल जाएगा, ठीक है, रेसिस्टेंस अमेरिका का। तो उस बेसिस पे वो जो कनाडा जाते हैं, बहुत सारे लोग जर्मनी भी जाते हैं, लेकिन punjab में कोई भी रहना नहीं चाहता। ओके यार, मैं राजस्थान से हूँ और मैं अगर हमारे राजस्थान की बताऊँ तो राजस्थान में जो भी प्रोफेसर्स होते हैं, ओके देन जो क्या होते हैं वो जो है एकदम टफ टफ एग्ज़ाम दे के आते हैं। जो भी हमारे India का जितना भी टफेस्ट एग्ज़ाम जो होता है वो हमारे राजस्थान का रीप का एग्ज़ाम होता है, R E A P, REET, REET, okay, R double E T, जो रीप रीट का एग्ज़ाम होता है उससे जाके पता नहीं कितने सालों की तपस्या से जो लोग हैं वो टीचर बन पाते हैं, तब जाके वो गवर्नमेंट कॉलेजों में पढ़ा पाते हैं। लेकिन यार punjab के अंदर बिल्कुल ऐसा नहीं होता। Punjab में कैसे होता है, क्या education system है, टीचर्स कैसे सेलेक्ट किए जाते हैं, यार इनके पास फर्स्ट ऑफ ऑल फंडिंग नहीं होती जो कि टीचर्स को दे सके, तो अच्छे टीचर्स तो वैसे भी नहीं आ सकते। ओके, जो भी एक्सपीरियंस टीचर है वो तो पॉसिबल ही नहीं है। यहाँ पे यार ये क्या करते हैं, ये ढूंढते रहते हैं कि एम टेक कहाँ से बच्चों ने कंप्लीट किया है। तो वो क्या करते हैं, एम टेक जिन भी बच्चों ने जहाँ से भी कंप्लीट किया है उनको कॉल करते हैं, भैया तुमने एम टेक कंप्लीट कर लिया, ठीक है आ जाओ हमारे पास। ओके, सो वो आते हैं, देन वो पढ़ाने लगते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन लोगों को भी ये लोग सैलरी देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनका ये कहना है कि जो जितना काम करेगा उतना सैलरी मिलेगा, जो जितने लेक्चर लगाएगा, जो जितने पीरियड लेगा उतना सैलरी मिलेगा, जिसको हम बोलते हैं लेक्चर बेसिस, यानी कि जितना ज़्यादा लेक्चर उतना ज़्यादा पैसा। तो उनको जो है सिर्फ और सिर्फ हावर्स पे पैसा मिलता है, यानी कि जितने घंटे काम करोगे उतना ज़्यादा आपको पैसा मिलेगा। ओके, और यहाँ पे कोई गवर्नमेंट जॉब वगैरह निकलती नहीं है punjab के अंदर। अगर मैं punjab के जितने भी बच्चे मेरे पास Counselling के लिए आते हैं या फिर मैं जिनसे कांटेक्ट करता हूँ या मिलता हूँ, तो एक चीज़ मैंने देखी है यहाँ पे बच्चों में कॉमनली जो है इनका ऐसा कुछ नहीं होता कि इनको पता भी नहीं होता स्पेशली कि स्टार्टअप क्या होते हैं, गूगल माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पे कैसे जाते हैं कैसे नहीं जाते हैं। कंप्यूटर से इनका कोई सिस्टम नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, कोई प्यार नहीं है, मशीनों से इनसे कोई प्यार नहीं है। यहाँ के जो बच्चे हैं वो सिर्फ और सिर्फ उल्टे काम कर सकते हैं, ठीक है, और मतलब जस्ट लाइक जो भी गंदे काम होते हैं जस्ट लाइक ऐसे काम करते हैं ये लोग।
Here are some results from the web.
देन ये क्या करते हैं आपको भी पता है क्या करते होंगे ऐसे लोग। ओके यार मैं बहुत सारे जब punjab के बच्चों से बात करता हूँ तो उनका यही मेरे को बताना होता है कि भैया फर्स्ट मेरा है, इंडियन आर्मी में जाना, देन सेकंड है punjab पुलिस के अंदर जाना, देन थर्ड ऑप्शन इनके पास यही होता है कि मेरे बापू की ज़मीन है, पंजाबी में अगर वो बोलते हैं तो मेरे बापू की ज़मीन है, देन मैं उसके ऊपर खेती करूँगा। ओके, तीन ही ऑप्शन होते हैं इन लोगों के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता। इंडियन आर्मी, पुलिस और खेती इनकी जो भी नॉर्मल होती है। तो इस प्रकार से punjab जो है बहुत गरीब राज्य माना जाता है और बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट तो नहीं है क्योंकि खेती कर लेते हैं लोग, पानी वगैरह मिल जाता है उनको आसानी से, खेती करके जो है धान वगैरह बेच देते हैं, लेकिन यार प्रॉफिट वगैरह कुछ नहीं हो पाता। और तुम लोगों को पता है कि किसानों बेचारों के पास कहाँ से पैसे आते हैं। तो इस प्रकार से इसकी जीडीपी बहुत ज़्यादा गिरी हुई है, बहुत ही ज़्यादा कंडीशन ख़राब है। अगर मैं राजस्थान और बेंगलोर की अगर मैं बात करूँ, राजस्थान में जो है हर हर 200 मीटर पे आपको एक इंस्टीट्यूट मिल जाएगा, हर 200 मीटर पे आपको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं है, punjab के अंदर ऐसा बिल्कुल नहीं है। punjab में सिर्फ और सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट है। ओके, punjab के लोग तो यहाँ से बाहर चले जाते हैं और जो है बेचारे दक्षिण बिहार एंड अदर अदर वाले बच्चे यहाँ पे आते हैं पढ़ने के लिए। तो जो भी बच्चों को कोई प्रॉब्लम होती है तो वो इनके साथ कुछ भी शेयर नहीं करते।
और यहाँ का जो है वाईफाई कनेक्शन तक प्रोवाइड नहीं करते बहुत सारे कॉलेजेस वाले डायरेक्टर, बड़े-बड़े जो डायरेक्टर्स हैं उनका ये कहना होता है, चाहे वो वाइस चांसलर ही क्यों ना हो, किसी टोल्ड मी द इंटरनेट का यूज़ सिर्फ और सिर्फ पोर्न वीडियोज़ के लिए किया जाता है। ऐसे ऐसे जो मैं बहुत नाम तो नहीं बता सकता, लेकिन बहुत बड़ी बड़ी स्टेट यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर्स का ये स्टेटमेंट है कि जो है इंटरनेट का यूज़ सिर्फ और सिर्फ बच्चे पोर्न वीडियोस देखने के लिए करेंगे, वो भी इस टेक्नोलॉजी के ज़माने के अंदर punjab के वाइस चांसलर ऐसा स्टेटमेंट देते हैं तो आप क्या ही मतलब एक्सेप्ट कर सकते हो punjab के Education system से। punjab में ज़्यादा कुछ कॉलेजेस नहीं है, ज़्यादा कुछ स्कूल्स नहीं है। मेजरली आप अगर मैं बात करूँ स्टेट यूनिवर्सिटी कॉलेजों की तो कुछ ही है, सात से आठ स्टेट यूनिवर्सिटी कॉलेजेज हैं और उसे एफिलेटेड भी कॉलेजेज मिल जाएंगे खूब। ओके, जैसे यहाँ पे कुछ अच्छे डिस्ट्रिक्ट्स है, जैसे लुधियाना है, पटियाला है, चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ में कुछ थोड़ा सा ठीक है माहौल एजुकेशन का, और सारे रूरल रूरल जो भी रूरल एरियाज होते हैं वहाँ पे तो सारा का सारा बहुत ही ज़्यादा गंदा माहौल है एजुकेशन का, बहुत ही ख़राब सिस्टम है यार। तो आई थिंक मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा punjab गवर्नमेंट से कि भाई जो अपने स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजों के अंदर तो कम से कम टीचर्स तो लेके आओ, गवर्नमेंट वैकेंसीज निकालो तो सही कम से कम। लेकिन यहाँ पर तो कोई निकालता ही नहीं है वैकेंसीज, गवर्नमेंट कॉलेजेस जैसे पड़े हैं, लैब वगैरह कुछ चलता नहीं है। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे बच्चे ऐसे बैठे हैं जो कि जिनके कॉलेजों में लैब है ही नहीं, देखी नहीं है कभी मशीनें, और उनको बीटेक की डिग्री जो है कंप्लीट करके दे देते हैं कॉलेज वाले कि जो आपकी बीटेक की डिग्री कंप्लीट हो चुकी है, प्लेसमेंट कुछ है नहीं, चलिए निकलिए यहाँ से। और बच्चों ने पाँच लाख रुपए बर्बाद किए, पढ़ाई की, सुसाइड करके मर गए। तो ये है यार punjab का Education system. तो मतलब ऐसे आप जो है punjab के अंदर बिल्कुल भी एडमिशन ना ले और पढ़ाई लिखाई punjab से तो दूर ही रहिए अगर आप किसी अदर स्टेट से है विदाउट देन punjab से, क्योंकि punjab के लोग बाहर जा रहे हैं तो तुम यहाँ के आके क्या करोगे बच्चा। Thank you so much guys.